अ, मेरी पसंदीदा स्वीट डिश है Rasgulla. रसमलाई भी पसंद है। अ, वैसे बहुत सारी चीज़ें पसंद है, आइसक्रीम, लेकिन जो ठंडी वाली चीज़ें होती है वो मुझे बहुत पसंद आती है। ये मैं कुछ भी स्वीट नहीं खाती पहले अ, मतलब बनाती नहीं मैं खाना ही बना लूँ तो बहुत बड़ी बात है। तो इसलिए ना पूरन बनाती हूँ। इतने फेस्टिवल आते हैं और जाते हैं, मैं कभी कुछ बनाती नहीं। और आज मेरा मन किया कि मैं स्वीट खाऊं क्योंकि ऐसा पहली बार भी हुआ था जब मेरा लो ब्लड प्रेशर हो जाता है, लो शुगर एकदम डाउन हो जाती है या कुछ, तो मुझे रसगुल्ले खाने का बड़ा मन करता है। इसमें जो है इंग्रेडिएंट्स में आ, आ, जो है रोज़ वाटर, इसका ठंडा ठंडा रोज़ वाटर जैसा, और ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा मीठा नहीं होता है, पतला पतला सा इसका वाटर होता है, तो बड़ा मज़ा आता है। तो इसलिए मैंने आज ये मंगवाया। मैं आज बेड से उठ ही नहीं पाई, तो मुझे बहुत डाउन फील हुआ, इसलिए आज मैंने ये मंगाया। आप भी खाओ Rasgulla. नार्सिसिस्ट बहुत बदमाश होते हैं। आ, मुझे याद है कि किस तरह से वो आपको इम्प्रेस करते हैं। तो ऐसा था कि जो Karmik के साथ मैरिज फिक्स होने वाली थी तो उसको जॉब नहीं थी और वो बस अपने माँ बाप की कमाई पर जो है खाने पीने वाला था। लेकिन इस तरह से वो बाँध देते हैं आपको कि आप उनके रिश्ते को ना ही ना बोल पाओ। तो उन्होंने जो है देखो किस तरह से बाद में गलत बिहेव हुआ, गलत तरीके से ट्रीटमेंट दिया गया, इतना कि कोई जानवर को भी इतना ट्रीटमेंट ना दे। लेकिन जब मैं गई थी पहली बार तो आ, उन्होंने डायरेक्ट खाना ही बना डाला, हमको खाने पे ही बिठा डाला। बड़ी सी रंगोली जैसे किसी <laughs> किसी के लिए बनाई हो। और मुझे ऐसे बातों बातों में पूछा गया कि तुम्हारी स्वीट डिश फेवरेट कौन सी है, तो मैंने बोला Rasgulla. तो उन्होंने जो है खाने में पता नहीं कितने लोग थे बहुत, उनके सारे और हमारे थोड़े से, और सब लोगों को जैसे मतलब ऐसे बाँध दिया कि कोई ना ना कह सके। और मेरे फादर उसी चीज़ में फंस गए। उनको लगा अब बेटी देनी चाहिए, इतने ये अच्छे ट्रीटमेंट दे रहे हैं, मेरी बेटी को तो यहाँ पे इतना अच्छा ट्रीटमेंट मिल रहा है, मेरे लिए एक ड्रेस बड़ा ही इम्प्रेस करते हुए, एक गुलाब का फूल वगैरह वगैरह, पता नहीं क्या क्या। और तो उसमें स्वीट डिश मंगाई गई Rasgulla. तो ये रसगुल्ले की एक बुरी याद भी है। और मुझे अब लगा कि भाई भगवान मैं क्या करूँ, मुझे इससे शादी नहीं करनी है। और अब ये क्या ड्रामा है। मैं और मेरे फादर तो हाँ बोल रहे हैं, मुझसे पूछा भी नहीं कि क्या मुझे पसंद है नहीं है, कुछ भी नहीं पूछा और हाँ बोल दिया उनको। और जब वो खाना परोस रहे थे, Rasgulla मेरे प्लेट में पड़ा तो वो मेरे गले से निगल नहीं रहा था। और तो मुझे लगा कि मैं ना खाऊँगी तो इनको शक हो जाएगा कि मैं पसंद नहीं करती इसको। और तो बातों बातों में मेरा Karmik मुझसे कॉमेडी भी करने लगा कि Rasgulla चाहिए क्या तुमको, ऐसा पता नहीं। तो भाई हम किसके घर में खाना खा रहे हैं तो हमारे ड्यूटी बनती है। फिर मेरा खाना होने के बाद बहुत सारे लोग थे, मैंने उनको भी खाना परोसा। जो Karmik था वो भी खाने बैठा था, उसको भी खाना खिलाया, उसको भी रसगुल्ले खिलाए। तो ये एक बुरी याद भी है रसगुल्ले की, किस तरह से ये Karmik आपको इम्प्रेस करते हैं। और बाद में वो एकदम यूज़लेस, मतलब बहुत ही गंदे होते हैं, बट स्टार्टिंग में वो कोई भी हद नहीं छोड़ते आपको इम्प्रेस करने के लिए। और इस तरह से हम जो है उनके जाले में फंस जाते हैं और ये ऐसी शादियाँ हो जाती है, बाद में वो अपना असली रूप दिखाते हैं।